नमस्कार खरी खरी लेकर हाजिर वो मैं सर्वमित्रा देश की बेटी विनेश फोगाट पेरिस से लौट आई हैं पेरिस उलम्पिक में शांदार प्रदर्शन करने के बावजूद विनेश को जिस तरह पदक से बंचेत रखा गया वो तमाशा सारे दुनिया ने देखा है दे चीजे चलती हैं तो उस समय महिला खिलाडियों का यौन शोशन किया जाता है यह आरोब गंभीर आरोब रिजबूशन शरन सिंग पर लगे थे लेकिन मोधी सरकार ने न तब कुछ किया न अब कुछ कर रही है और इसके बाद पूरे देश ने ये भी देखा था कि किस तरह विनेश फोगाड साक्षी मलिक ये जो महिला पहलवान है इनों किस तरह से जंतरमंतर से लेकर संसक के सामने तक लड़ाई लड़ी इन लोगों ने अपने पदक तक गंगाजी में बहाने का वो कर दिया वो प्रधान मंतरी के आवास के सामने पदक भी रखकर आ गए लेकिन इस सब के बावजूद देश जो है वो विनेश फोगाड को इनसाफ ना मिलते वे देखता रहा और उसके बाद इसके जब ओलमपिक में उम्ता शांदार प्रदर्शन हुआ जब उन्होंने क्वाटर फाइनल और सेमी फाइनल के बाद फाइनल्स में भी अपनी जगे बना तो ये कहा जाने लगा कि विनेश फोगाड ने देश में तो वो न्याय हासिल नहीं कर पाई लेकिन अब उलमपिक में वो गोल या सिलवर जीत कर बिलकुल कमाल कर देंगे और मोधी सरकार को इसका तकड़ा जबाब मिल जाएगा लेकिन इस से पहले कि विनेश जीतती पद नहीं क्यों उसने उलमपिक में इस अन्याय के खिलाफ आवाज नहीं उठाई लेकिन मोधी सरकार को जो करना था वो करती रही लेकिन आज जिस तरह विनेश फोगाड का पूरा जब वो दिली अर्पोर्ट पर उतरी है और उसके बाद अपने गाउं तक की उनकी जो यात्र भी हो गई क्या कुछ कहा विनेश फोगाड ने पहले इस ट्वीट को उनके एक बाइट को सुन लेते हैं विनेश फोगाड बहुत शुक्र गुजार है उन्हें अच्छा लग रहा है और यह अच्छा लगना भी चाहिए क्योंकि उनके लौटने की जब से खबर मिली थी तब से बजरंग कुनिया ने दिपेंदर हुड़ा ने लोगों ने कह दिया था कि हम उनका स्वागत करेंग और एरपूर्ट पर आज जिस तरह से लोग उम्डे उससे ये समझ में आ गया कि देश अभी भी विनेश फोगाड के साथ खड़ा हुआ है इस बीच दिपेंदर हुड़ा ने एक ट्वीट भी किया था क्या है वो ट्वीट इसको देखते हैं दिपेंदर उड़ा लिखते हैं विश्व विजेता पहलवानों को अपने दाओ से परास्त कर लोटी देश की बेटी और हर्याना की शेरनी विनेश फोगाड का भारत में स्वागत एवं अभिनंदन आम तोर पर रक्षा बंदन पर भाई बहन को तुपा देता है मगर आप आपने तो हम सभी हिंदुस्तानियों की छाती गर्व से चौड़ी कर दी आप अपने जीवन का हर दंगन यूँ ही जीतते रहो यही हम सब की शुपकामना है चैंपियन बहन एट विनेश फोगाड का दिल्ली एरपोर्ट पर स्वागत वेलकम विनेश दिपेंदर हुड़ा विनेश फोगाड के साथ जो कुछ हुआ उसको लेकर और इस दर देश में भी महिलाओं के साथ जिस तरह का वेवार हो रहा है उसके बाद ये सवाल उठाये जाने लगे हैं बीजेपी पर खास तोर पर जो अलग-अलग राज्यों में कहीं लाड़ली बहना और तमाम तरे क कि योजनाय जो चलाती है कि आखिर ये बीजेपी की कैसी सरकार है जो अपनी बहल और बेटियों को इंसाफ नहीं दिला सकती खैर विनेश फोगाड ने ये साबित कर दिया कि अपने इनसाफ की लड़ाई वो खुद लड़ेंगी कल उनका एक मिलब कुछ दिन पहले जब प वीट आया है जिसमें तीन पन्नों का पत्र है या ये कहना चाहिए कि अपने चाहने वालों के नाम एक खत है जिसमें उन्होंने ये लिखा है कि वो शायद दोहजार बत्तिस में अलम्बिक खेल सकती है याने अभी विनेश कुष्टी के मैदान में जमी रहेंगी ये तय है लेकिं विनेश के कुष्टी में जमी होने से इधार हर्याना की सियासत में क्या ट्विस्ट आ रहा है ये आज के इस रोठ शो से दिख रहा है क्योंकि दिपेंदर घुड़्डा कॉंगर्निस के नेता है हो सकता है संभावित मुख्यमंतरी भी हो हर्याना के या उनके पता भुपेंदर सिंग घुड़ा मुख्यमंत्री बन सकते हैं, वो पहले भी मुख्यमंत्री रहे हैं, कुछ भी हो सकता है, लेकिन दिपेंदर घुड़ा जिस तरीके से विनेश होगाट के मामले में लीड ले गए बीजेपी से, इस से हर्याना की राजनीती में एक नया ट्वेस आते दिखाई दे रहा है, क्योंकि अभी हाल ही में पंदरा तारिक को भी जब मोदी जी ने पेरेस ओलंपिक के बागी खिलाडियों से मुलाकात की थी, हौकी टीम के और बैडमिंटन प्लेयर से सबसे बात की थी, उन्होंने विनेश वगाट का भी जिक्र किया था, पी इस मामले में पिछड चुकी है, और ये पिछड़ना कहीं न कहीं हर्याना की राजनीती में पिछड़ने का भी संकेट है, बहराल विनेश के आज लोटने पर उनके जो साथी पहलवान है, साक्षी मलेक, बजरन कुनिया, इन लोगोंने क्या कुछ कहा, आईए इसको भी सुन लेते हैं. बस में कहना है कि मैडल नहीं लेके आई, कोई बातनी मैडल नहीं मिला, लेकिन वो जो काम करके आई है, ऐसी रेसलर को अराया है, जो अब कभी हारी रहा हूं, तो ये बहुत बड़ी बात है, और हमारे लिए वो उलम्पिक चैंपिन से कम लिए ये कोई राजनेती की आतरा राजनेती की आतरा नहीं है, ये एक पैलवान का स्वागता है, ये एक उलम्पिक चैंपिन का स्वागता है कि इसको राजनेती का जो मिल्कुल नजरिये से नहीं देख रही है, लेकिन दिपेंदर हुंटा का वहां होना ये ऐसा लग रहा है, कि दिपेंदर हुंटा ने विनेश कोगट के स्वागत के साथ ही, खर्याना चुनाओ का प्रचार भी जो है, वो शुरू कर दिया है, बज मिलना ना मिलाओ बागए है, विनेश ने जो रोड से पोडियम लग रहा है, विनेश वोगट का मामला अब और आगे तक जाएगा, क्योंकि अब जबकि वो बतन वापसी कर चुकी है, जब वो देश में लौट चुकी है, हर्याना अपने गाओं भी पहुच गई है, और हर्याना चुनाओं का ऐलान कल ही हुआ है, और जिसमें ये बताया जा रहा है कि बीजेपी के लिए इस बार काफी मुश्किल है, क्योंकि बीजेपी वहाँ इस बार अकेली पड़ी हुई दिखाई दे रही है, उसकी सब्ता पर पहले से बहुत सारे खत्रे हैं और उपर से कॉंग्रेस जिस तरह से आक्राम अपो कर अब मैदान में उत्री हुई है, उसके बाद वीजेपी किस तरह से हर्याना के सियासी अखाडे में कॉंग्रेस का सामना कर पाएगी, ये देखने वाली बात है, इसी पर आज हम खरी खरी चर्चा भी करेंगे, हमारे साथ जुड़े वे हैं दीपक पाजबोर जी हमारे पॉलिटिकल एडिटर, दीपक जी नमस्कार, स्वागत आपका इस कारेक्रव में, दीपक जी अबे आपने ये लगातार देखा, किस तरह विनेश वोगाट का स्वागत हुआ, हम लोगो कोसी की मेंबर हैं, तो उन पर भी सवाल उटे कि आप क्या कर रही हैं वहाँ बैट कर, क्या आप लोग खेलों में सिर्फ पैसा कमाने के लिए जुड़े वे हैं, या हमारे खिलाडियों को इसका कोई लाभ भी मिलेगा, ये भी कहा जा रहा था, विनेश होगट ने अपील की थी, कैस में जो स्पोर्ट के लिए जो इक न्यायन है या प्राधिकरण है जहां पर अपील कर सकते हैं खिलाडी कोई अन्याय होने पर, लेकिन वहाँ भी उनको निराशा मिली, पहले तो उनका मामला कापी दिनों तक अटका रहा, ये हुआ कि तेरा तारिक को उस पर फै उस महिला पहलवान जो अमेरिका की हैं, उन्होंने भी ये कहा कि विनेश के साथ नाइनसाफी हुई है, पूरा खेल जगत जो है, दुनिया भर का जो खेल जगत है, वो विनेश कोगट के मामले में उनके साथ खड़ावा दिखाई दे रहा है, लेकिन भारत सरकार इसमें कह देख रहे हैं हंदी पर जी, देखिए इसका जो लाजनेश की पहलू है सरुमित्र जी, इसमें हम बाद में आते हैं, लेकिन देखिए इसका जो एक दूसर भावनात्मत बख्ष है, और मुझे लगता है कि विनेश जो है, वो इस लड़ाई में पदक की लड़ाई से उपर हो गई है, उन्होंने देखिए पूरे की पूरे भारत सरकार को आज जो है, वो पराजित कर दिया, पूरे भारती जनता पार्टी को पराजित कर दिया, आज दोनों की सित्ती ऐसी हो गई है, वो विनेश को लेने के लिए एरपोर्ट में बने ही जानता, सरकार का कोई नुम अगर आप में यह बात होती हैं, बहुत सारों खिराड़ी कुल 6 लोगों को छोड़कर, जितना बड़ा दल हमारा गया था, शायद 17 लोगों का गया था, सारे के सारे तो पदक जितके नहीं आ हैं, हमें तो खेमों में 6 में पदक मिले हैं, कुछ उसमें टीम इवेंट्स थें, तो जैसे हौकी का है, तो हौकी में ठीक है 11 हो रहे हैं, इसके अलावा साधे के सारे पराजित होकर ही लोटे हैं, लेकिन विनेश के साथ भारत सरकार खड़ी थी या नहीं खड़ी थी, यह आज साबित हो गया, प्रेकि आज सबसे पहले अगर किसी को स्वागत करना इसका मतब यह है, कि जब कोई जीतकर ही लोटेगा, क्या तभी आप उसका स्वागत करेंगे, दूसी बात, विनेश का मुद्दा जो है, वो केवल एक केवल भारत के लिए नहीं रह गया था, यह पुरे की पुरे अंतर राष्टी इस तर पर छाया, सारे के सारे लोग कह र पता रहते हैं कि क्या नियम है और उन्हें कोई सहानुबुती ने थी विनेश के मुपाबले से वाहर होने से, विनेश में मुकाबला ही नहीं, भीना लड़ कर दिया गया, चलिए आप ठीक हैं कि आप निउगों का हवाला दें कह सबते हैं कि विनेश's को अगर हटाया गया तो नियुगों के अंतरगत हटाए गया, लेकिन एक भाती होने के नाते तो आपको दुख होना चाहिए था, ये आपके सबसे बेहतरीम खिलाडियों में से एक विनेश को बिना लड़े, हार जाये तो कोई बात नहीं, हम भी जानते हैं कि हर खिलाडी नहीं चीटता, कई खिल अगर वो हार कर बाहर हो जाती, तो कोई बात नहीं थी, आपने तो उसे आजमानी ही नहीं दिया, आप तो ताकत को, और सबसे बड़े बहुत सही बात है कि उसने इसके पहले जिसको हराय था, उसनों ने शायद एक दिन में तीन मुकाबले जीते थे, लगातार तीन आजे थी, सेमी फाइनल में उसको हराय के पहुटी थी वो, उसने आज तक कुछी का कोई मुकाबदा नहीं जीता था, और निश्चित रूप से इसके पाद बहुत सारे खिलारियों ने भी कहा, वीनेश के साथ अन्याय हुआ है, अगर भारत सरकार की इसमें कोई भूमिका नहीं होती, भारती जनता पार्टी की कोई भूमिका नहीं होती, तो इस सब के सब वीनेश के लिए लड़ते, उन्हें उसका हंग मिलता के नहीं मिलता हुट बाद की बात है, आग भी मैं कोई ऐसा भिलार के भार्फ सरकार की और से हैं, या हमारे पनान मुद्रिस साहब की से कोई ऐसा संदेश नहीं दिख रहा हूं कि विनेश को वो स्वागत करें उनको कोई धाड़स बन्दा है आप यार कीजिए एक मैच के बाद उन्होंने जरूरू कर लिए क्विट किया था जो उसके बाद उन्हें बाहर किया तो मोदी जी नहीं किया आप यार कीजिए कुछ जो है वह बहुत निराज थी तम्हस्त वह विनेश बोगाठी श्याहिश थी विस्के समय और उनको कहा था कि तुम मैरे बेटी हो तुम मेरे घर की सदस्य हो तो आज कहा गई पाटी आपने जो कहा असर मुद्रजे कि देश की बेटी बिनेश-विनेश-विनेश-बोटी है यह देश की बेटी है लेकिने भारती जनता पार्टी की बेटी नहीं है अगर भारती जनता पार्टी की बेटी होते हैं तो वहाँ पर तो दिल्ली में जो भारती जनता पार्टी के ही सबसे ज़्यादा सांसत हैं सबसे ज़्यादा लूब हैं कहा गए वो सारे के सारे लोग क् कि सरकार है कहा है वो लोग इसका मतब है कि आपको मूझ शुपाने के लिए जगा नहीं मिल नहीं है पहले तो शंका थी कि आप इस शरीयत के शामिल है आज उसके पुष्टी हो गई अगर आपका कोई दोश नहीं था तो आपको निश्वित रूप से वहां पर उपर्शित हो कहा तो नहीं था कि आपको पीजेपी के लोग नहीं आएंगे उन्हें जाना चाहिए था उन्होंने लीड नहीं ली इसका मतलब यहीं कि शरीयत में शामिल है और असली बात भी है कि उन्हें बहुत जबत शर्म आ रहे है इस बात की कि विनेश भोगाट का ऐसा स्वागत हो होगा और चाहते हैं कि वह अगला अगला जो फिर से के मकाबले होंगे वह मैदान में डटी रहे कि दंगल फिर्म में यहीं दिखाया है कि दंगल में जिस समय एक पहली पुष्टी हाती है उसके बाद लगाता जीदिती जाती है चोटी सी बच्ची जब वो चाती है कि लिए आज उनका नाम है हम सब चाहते हैं कि विनेश मैदान में डिकी रहे अजीज प्रकार से आज उसने एक जबतस्त उसका स्वागत हुआ है उसमें हम सब लोग शामिल है चाहे हम वहाँ एरपोर्ट पर नहों उसके गाउं में नहों हम सब का दिल जो है विनेश के साथ ह और वो लगातार लड़े और आगे बढ़े तरुमित्र जी बिलकुल विनेश होगाट के लिए बहुत बड़ा संदेश है क्योंकि लोग उनको लगातार लड़ते और आगे बढ़ते वे देखना चाहते हैं क्योंकि ऐसा नहीं है कि वो चाहे कुष्टी का खाड़ा हो या यह जो सियासत उनके साथ हुई है जिस तथा कथे शडेंद्र की वो शिकार हुई है ऐसे में किवल उनका हौसला पस्तनी हुआ है यहाँ पर वो सारे लोग कहीं न कहीं विनेश के साथ खुद को कनेक्ट कर रहे हैं जो किसी लग किसी तरह नाइंसाफी का शिकार हुए है च अपसर लोग चुपी साथ जाते हैं खासकर कि महिलाएं वो आवाज नहीं उठा पाती है और यह किस्सा जो है घर से लेकर दफ्तरों तक और हर जगे यह चीज होती ही है कि महिनाओं को कहीं न कहीं हाशिये पर धकेला जाता है और इसी लिए जब विनेश जैसी लड़किया लड़ती हैं और हर्ने के बावजूत जब हो कहती है कि मैं मैदान नहीं चोड़ूंगी तो यकीन मानिये कि लाखो करोड़ों महिनाओं को उनके इस जद्वे से बहुत खुशि होती है भले होसला मिले नहीं कि हम खुद जाकर लड़े लेकpri कि कम से कम खुशि होती है देख कि दीपक जी वो इसलिए क्योंकि दिपेंदर हुड़ा को हमने देखा वो पहुचे और वो कॉंग्रेस के सांसद है और आप याद कीजिए जब रुपेंदर हुड़ा ने ये कहा था कि अच्छा होता अगर अभी जो राजसभा के चुना होने है उसमें विनेश वोगाट को भेजा जाए दिपेंदर उड़ा ने कहा कि मेरी सीट खाली हुई है वो उनको मिल जानी चाहिए बीजेपी ने इस मामले पर अब तक कोई प्रतिक्रिया नहीं दी हाला कि नायाव सिंग सैनी उन्होंने ये कहा कि सिलवर मेडल विजेता को जो कुछ मिलना चाहिए वो हम उन को देंगे लेकिन देंगे आप वहां तक पहूचे नहीं बीजेपी का कोई भी मतलब दिखा नहीं अगर पहुचा होता तो अब तक सोशल मीडिया पर आ गया होता की हरी संवागत किया है लेकिन हरी के लेकिन हर्याना चुनाव पर विनेश के आने का या जो महिला पहलवानों के साथ जो अन्या हुआ है उसका क्या कुछ असर पड़ेगा ये देखने वाली बात रहेगी दिपिंदर हुड़ा ने आज एक और ट्वीट किया जिसमें उन्होंने अपने हर्याना के लोगों की ओर से ये द पहलवानों के लिए भी खास माना जाता है वो उनको भेट करके ये बताया कि हम आपके साथ हमेशा खड़ेवे हैं अब सवाल ये है दीपक जी कि इन सब बातों का क्या हर्याना चुनाओं पर असर पड़ेगा क्योंकि हर्याना के अभी हम पिछले आंकडे देखें पिछले चुनाओं में याने 2019 के चुनाओं में बीजेपी ने वहाँ पर सबसे बड़ी पार्टी के रूप पे उभरी थी हम वो स्क्रीन पर अगर दिखा सकते हैं तो दिखा दें कुछ फिगर्स हैं आकडे हैं उनको हम देख लेते हैं हर्याना की कुन है 90 सीटे उसमें बहुमत का आकड़ा होता है 46, पिछले 2019 के विधान सभा चुनाओं में बीजेपी को मिली थी 40 सीटे, कॉंग्रेस को मिली थी 31, जेजेपी थी 10 सीट पर और अन्य में थे और या निर्दली देखने जैसे गोपाल सिंग कांडा तो 9 सीटे मतलब एक निर्दली और बाकी अन्य थे, यहा से अलग हो गएते, उन्होंने अपनी पार्टी बनाई और उसके बाद उन्होंने बीजेपी को समर्थन दे दिया और बीजेपी की सरकार बन गई 50 सीटों के साथ, कॉंग्रेस जोती 31 सीटे लेकर विपक्ष में बैटी, लेकिन साड़े चार साल बीटते न बीटते, अभी क कुछ समसा में पहले जेजेपी ने अपना समर्थन वापिस ले लिया, बीजेपी फिर से अन्पमत में आ गई लेकिन जोड़ तोड़ करके अभी वो सरकार में बनी हुई है, खटर जो हैं, अब वो संसत बहुच गए हैं, मुख्यमंत्री पद उनको छोड़ना पड़ा था नायव सिंग सेनी संसत से विधान सभा मतलब वो बन गए मुख्यमंत्री, ये अभी बीजेपी ने यहाँ पर ये पेर बदल किया, लेकिन दो हजार चौबिस के लोगसभा चुनाओं में फिर बीजेपी को एक तरह से कॉंग्रेस से मात इसले खानी पड़ी, क्योंकि पिछ ये रहा कि कॉंग्रेस का बोट प्रतीशत जो है, वो काफी बढ़ गया, फिछले चुनाओं की तुलना में और बीजेपी का काफी घट गया, अब जो है, लोगसभा चुनाओं खतम हो गए, फिर से विधान सभा चुनाओं की तयारी, एक अक्टूबर को चुनाओं है, चा आम आदमी पार्टी का और कॉंग्रेस जो इंडिया घट बंदन में साथ में है, वो अलग-अलग महां पर चुनाओं लड़ेंगे, दोनों के हरियाना में अपने अपने आधार है, उस आधार पर लड़ेंगे, लेकिन इनेलो और बसपा, ये दोनों जो है, इन्हों ने बीजेपी के लिए चहरा माने जा रहे हैं, लेकिन कॉंग्रेस के और से अभी तब कोई चहरा तय नहीं हुआ है, इन पूरे हालात को देखते वे, आपको क्या लगता है, कहां टिकी रहेगी बीजेपी, या हर्याना के सियासी अखाड़े में पस्त होने की उसकी तयारी दि है, उसका असर वहां की विधान सभा सीटों पर भी जाएगा, बहुत सीदी सी बात है, इसके ठीक निप्रिक, कांगे सको जीरो से अगर पांस सीटे मिलती है, तो आप सोचे कि कितना बड़ा उच्छाल है, वहां की विधान सभा सीटों पर भी उसकी बढ़त पढ़ेगी, दो मुद्धें यहां पर बहुत जबरदर्श धंग से काम करेंगे, ऐसा मुझे लगता है, पहला तो आए किसानों का आंदोनन है, लगाता है वहां पर काफी सक्री रहा है, पिस्टे समय से रहा है, और सबसे बड़ी जो तादात थी किसान आंदोनन में उपस्तित रहने व जो मुद्धा बहुत बड़ा मुद्धा जो मिल गया है कांग्रेस को वह है विनेश भोगाट का आगमन और यह बहुत सही है कि दिपेंदर हुड़ा वहां पर पहुंश कर उन्होंने पिछले पिछले राउंड में मैंने उसे राजनेतिक पहुरू के बात नहीं की थी लेकिन इतनी बड़ी वो इस समय बिना लड़े और जिस तरी किसी उसे निकाल दिया गया और जिस प्रकार से भारत सरकार का शर्यंत्री कारी चेहरा जो सामने आया है पीछे पी सरकार का उसके कारण विनेश होगा जो है वहां पर बहुत बड़ा एक पोल्टिकर रहीगी मुझे ऐ ने जाता है कि वाकिव तो राजसभा में ले जाए जाएगा लेकिन यह एक रण्मितिक मैं कावरिस्टोर से उन्हें राजसभा में भेजा जाए अगर राजसभा में आप नहीं भेशते तो उसे अगर आप कम से कम वहां पर विधान सभा में कोई चुनाव लड़वाते है तो विनेश को गाड जो है बहुत महत्वर भूमिका अदा करेगी नमबर एक महिलाओं के बहुत बड़ा बोट बैंक है वह वहां पर पाएगी हर्याना में स्पोर्स फ्रेटर निटी खिलाडियों का एक बहुत बड़ा सेक्टर है बहुत बड़ा वर्व समू है जो खिलाडि जो है यह हर्याना के हैं फिर आप याद कीजिए कि कुछ समय पहले जब यह मामला उठाता महिला पहरवानों के साथ जो पीरन क्या रूप लगाए गये थे प्रिजिभूशन शरण स्थीन के खिलाब उस समय वहां के बहुत सुबे सुबे वहां पर एक गाउं के अखाड़ किसानों के साथ लगाटार वहां पर भार्तिय जो है उसके अपना समर्थन दिया है MSP के पारे में उसने घोषना कर दी है हमाई सरकार अगर बनती है तो MSP दिलाए जाएगा याद कीजिए अभी जिनों पहले ही इसी सत्र में लोग सभा के संसत के किसान मिलने पहुचे थे राहुर गांधी से संसत में और जब उन्हें मिलने नहीं दिया गया तो बाहर आके मिले थे उसके बाद उसमें बहुत सारे जो किसान मिलता है उस सारे के सारे अर्याना के हैं और आसपास के हैं वहाँ पर कल जैसा इसका चुनाव की घोषना हो कोई उसका परफॉर्मेंस बहुत खराप नहीं रहा है बहुत सारे अन्य राज्यों को अगर हम देखें उसके मुकाबले कापी मुकाबले की पोजिशन में है उसके ऐसी स्थिती है कि भारती जन्ता पार्टी को तगरी टकर दे रही थी पहले भी दे रही थी पराली थोने के बात पुदे रही थी अब तो उसके ताकत भारती जन्ता पार्टी के मुकाबले कहीं ज्यादा बड़ी है मुझे ऐसा लगता है कि अब हमें ही देखना है कि कहां पर को लड़ेगा इस पर चिंता करने वाली का एक ही फेक्टर जो है मुझे जो लग रहा है और मुझे ऐसा लगता है उसका नुकसान पंजाब में भी हुआ था आप और कॉंग्रेस को एक साथ लड़नी की कोशिश करनी चाहिए यह होता यह है यह जो छोटे-छोटे जो जल है अलग लड़के कहीं जो है भार्टी जन्ता पार्टी के जो आउसर है प्रॉस्पेक्ट जो है उसको उसका असर होगा मैं यह नहीं जानता कि इनका निर्णय क्या होता है या फिर से दोनों अलग-अलग लड़के गलती करेंगे मेरा आज से नहीं लगवक 5-6 वर्षों से यह मानना है मैं वह याद करता हूं कि दिल्ली में एक प्रेस वालों के साथ बाचित में अरुम शोरी यह कहा था कि वन अगेंस वन एक के खिलाफ एक आप खड़े होंगे तो ही भात्ती जन्ता पार्टी आप ख़रा सकते हैं ठीक है अंड़र परसंट को संभव नहीं होगा लेकिन पूरी कूशिश करनी चाहिए कि कम से कम इंडिया करवंधन के अंदर जितने भी दल हैं वह कम हर्याना का जम्मु कश्विर का चुनाओं बहुत महत्रपूर है आप याद कि कल भी है जो हम लोग बात कर रहे थे तो हमें थोड़ा से डाउट था कि महाराश्ट में जिस प्रकार से घट्टा क्रम हो रहा है तो महाराश्ट का चुनाओं शायद नहीं कराएंगे हर्याना का इन्हों ने इसलिए करा दिया था कि उन्हें उम्मीद नहीं थी कि इस प्रकार से विनेश्ट होगा टाइम कि उसका ऐसा स्वागत हो जाएगा अब बहुत सारे दूसे फैक्टर चुन जाएंगे लेकिन महाराश्ट की तरह हर्याना में बहुत अच्छी फाइट होने जारी है पशर्टे की कोशिश ये करें कि मतों का विभाजन नहीं हो भाष्पा विरूंदी मतों का विभाजन अगर नहीं होता है तो कोई बड़ी बात नहीं कि वहाँ पर कॉंग्रेस सरकार बना सकते नहीं किस तरह से बेहमानी की वह बेहमानी जो है अनिल कुमार मसी उस समय निर्वाचा नधिकारी या जो रिटर्निंग ऑफिसर थे और उनकी वह बेहमानी बाकाइदा कैमरे में कैद हुई सुप्रिम कोट ने इस पर पढ़कार लगाई और नतीज़ा ये हुआ कि पिर आम मज़ चुकी हैं दोनों पार्टियां तो हो सकता है उनके रणनीतिकारों को इस पर विचार करना होगा कि आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस अगर एक साथ मिलकर लड़े हर्याना में तो बीजेपी की हार मिलकुल तैय है क्योंकि आप देखिए दीपक जी पिछले चुना तो हो सकता है यहां पर भी उसको फिर वो बीजेपी को पड़ी टकर देगी और उसको नुकसान होगा केवल 15 सीटों का फासला रह गया है और अब तो अगर आम आदमी पार्टी इसमें जुड़ जाती है तो यह और भी अच्छा होगा इधर कॉंग्रेस ने वैसे आम आदम के हिसाब इस अभ्यान के तरह एक मेना हो गया है दो मेहने तक यह अभ्यान जलाने की बात कई है कॉंग्रेस ने जिसमें वो सारे नेता उसके सारी नब्वे विधान सवा सीटों पर जाएंगे और सरकार की खामियों के बारे में लोगों को बताएंगे और इसमें वो चार् नौक्रियां पुलिस और स्वास विभाग में खाली है, यह बताया जा रहा है, इसके अलावा जो घूटाले हुए है, एक्जाम पेपर लीग जो हुए है, अबराद जो बड़े हैं, दलीतों के खिलाफ जो अत्याचार बड़े हैं, महिलाओं के खिलाफ जो अपराद हुए, इन सारी बातों पर हर्याणा मांगे हिसाब इस कैम्पेंड के तहत कॉंग्रेस जो है वो सवाल उठा रही है लोगों के बीच जा रहे हैं दिपेंदर हुड़ा कई बार खुद इस समय हम देख सकते हैं कि वो लोगों के बीच पहुच रहे हैं कहीं वो एक दिन की पदियात्र निकाल रहे हैं कहीं वो कुछ और कर रहे हैं मुख्यमंत्री जो पूर्व रहे हैं बुपेंदर सिंगुड़ा वो भी लगातार एकदम सक्री अब दिख रहे हैं तो बीजेपी के लिए बहुत सारे मुश्किन है और उधर बीजेपी क्या करेगी अभी वो जाती और धर्म क ही जोड बिठाने में लगी हुई और दूसरा उसका सहारा जो है शायद गुर्मीत राम रहीम है जो जिन पर गंभीर आरोफ हत्या वलतकार जैसे और वो जेल से अभी पिर वो बाहर है पेरूर पे तो ये सारी चीज़े बीजेपी याने दिख रहा है कि सीधे सीधे नहीं गुमा फिरागी चुनाओ जीतने की जो तिकडम है वो लगाएगी लेकिन यहां पर कॉंग्रेस जो तैयारी कर रहे है जो आपने पहले भी कहा कि सकारात्मक तरीके से याने डिफेंदर उड़ा या कॉंग्रेस के बाकी लोग किसी को अपने दल में मिला नहीं रहे कोई तो वो सेना में जाना चाहते हैं खिलाडियों का जो मामला है यह उठा ही हुआ इसके लावा ब्रष्टाचार की बात और अफराद की बात इन सब के बीच अगर पांच सीटे बीजेपी की कम होई लोगसभा चुनाओं में तो क्या यह माना जाना चाहिए कि जनता के बीच नार चाहिए कि उल्क्राची का इन सब्सक्राची कंषरों का सबस्क्राज सब्सक्राइब हां में लोग को हिगते हैं और हर्याना है इसको हर्याना के लोग बिजेपी को आफ खरी-खरी सुनाकर बाहर करने की तैयारी में हैं दीपजे के खट्कर साहब को हटाया ही से लिए गया था कि उनके कारण पूरी भार्ती जन्ता पार्टी की जो सरकार है वहां पर राज्य में उससे लोगों की नाराज़गी थी किसान बहुत नाराज थे उनसे इसलिए खट्कर साहब को वहां से हटाया गया पकाइदे उसी योजना के तरफ हटाये गया कि विधान सब्सक्राइब के चुनावा आते-आते इतने ज्यादा लोग नाराज़गी हो जाए कि भार्ती जन्ता पार्टी वहां पर बुरी तरीके से पराजित हो जाए लेकिन ये नेन्ड़ने में बीज इसके अलावा एक और बहुत बड़ी समस्य है वहां पर जैसे गुरुग्राम जाएए पानी पर जाएए या वहां की जितने अउद्योगिक शहर है वहां पर किसान तो इस तरफ नाराज है ही MSP को लेकर वहां पर बड़ी संख्या में लोग बेरोज़गार भी हुए है छो इसका असर होने जा रहा है ऐसा लग रहा है क्योंकि हम बहुत समय से लंबे समय से चार राच्यों को लेके बात कर भी रहे थे जार्खण हुआ हर्याना हुआ महराष्ट हुआ और जम्मू कश्मिर और जो भी उसका विश्ट्रेशन कीजिए एक बात हर को ही कह रहा था इन चारों राच्यों में भाश्पा के सामिस संक लेकी हथ्यार है वह हथ्यार था कि आप आप अपरेशन लोटर्स चलाइए लोगों को खरिद दिये जोड़ तोर कीजिए लेकिन इस समय कि लोगसभा का जो नेर निकला चार जूर की शान को निकला अब लोगसभा में इस समय जो विपक्ष्ट का आकार है उसके कारण लिए वहां पर शामिल होने के लिए कोई बहुत ज्यादा उसक नहीं रहेगा मुझे ऐसा लागता है कि भार्ति चंता पार्टी को वहां पर अकेली ही चुनाओ लड़ना पड़ेगा तो वहां पर आप को उनका साथ देता है वो देखने वाली बात है अब जो गड़बंद के लोगों को थोड़ा बहुत सहारा है वो इने लोगा मिल सकता है लेकिन दूसी बात भी है मायावती का जो रोल गहा है विष्टे कुछ समय से उसके कारण निश्य इसके कोई शक्त नहीं कि बहुत बड़ी नेता है उनका बोद अच्छा जनाधार है कई राच्यों में जन गोड़वाना गंतत्र पार्टी के साथ इकात पर उनका समझोता भी हुआ है यहां पे लेकि सप्रीटा नहीं रहती है वो नाम का गरबंदन कर लेती है केवल अपनी पस्टिती बताने के लिए अब लोगों ने जान लिया है कि हमें ऐसा वोट नहीं करना है जिक्ते कर जो वहां पे जो प्लेयर है वो दो ही रहेंगे भारती जन्ता पार्टी तो हई ही है कॉंग्रेस जो है उसके आगे बहुत बड़ी लखी खीच चुकी है अपने कारक्रमों से तो मुझे मेरा ऐसा अनुवान है कि मामला बहुत ही रोचक है संगश बहुत तगड़ा होने जा जो बढ़ रहा है और बीजेपी की नाराजगी की जो बात हम कह रहे हैं इसके कई प्रमाण लोगसबा चुनाव के दौरान भी देखने मिले जब वहां पर जो मंत्री है या जो प्रत्याशी है वो प्रचार करने के लिए कुछ गाउं में गए तो उनको गाउं में घुसने नहीं आने देगे जब किसान इस तरह का कर सकते हैं तो हो सकता है अब विनेश होगाट के लोटने के बाद खिलाडियों का भी कुछ ऐसा ही रुक रहे अगर विनेश होगाट के आने के बाद अगर अगले कुछ दिनों में ये देखने मिल जाएगा हमको कि वहां पर लोगो वाला है हर्याना का चुनाव और विनेश के लोटने के बाद हो गया है राजमीति में बड़ा ट्विस्ट नजर आ गया है तो दीपक जी यह ट्विस्ट आगे और क्या मोड़ा है क्या जो जाथा हूं कि जो किसान अंदोलन है उसका जो पहला पार्ट थै तो आप याद कीजें कि उससमय किसान राडबिती का जो चैंडर था वे दिली से किसान संचालित कर रहे हैं यो में इतने ही दोना चाहता हूँ जो वहां पर भाजपा की खिलाप जाएगा जी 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 एक और आ रही है विनेश लोट गई है अपने देश और दूसरी और है किसान जिनके खिलाफ अभी आपने जानकारी दी कि अब अगर उनको महां से हटने कह आप उनको सडगों पर बैटने लिए आप 예ящ Mobbas यह अगया है कि चुनाओं में इस तरह का कोई Janto्य यह व्याbal बीजेपी के पिछड़ने के आसार जो हैं वो साफ साफ दिखाई दे रहे हैं अभी एक मेने का वक्त है एक अक्टूबर को जब हर्याना में वोटिंग होगी और चार अक्टूबर को उसका क्या फैसला आएगा इस बीच EVM को लेकर क्या खेल चलेगा या मोदी इस बीच कोई और नया दाम न चल दे या OBC आरक्षन को लेकर अगर कोई वहां पर खेल न कर दे बीजेपी तो ये बहुत सरे अभी पहनू बाकी है राजनीती के जो अभी उदगाटित होंगे आगे क्या होगा ये देखना दिल्चस्प होगा लेकिन आज जो नजर आ रहा है वो यही है क कि विनेश वगाट के लोटने से हर्याना की राजनीती में एक नया ट्विस्ट आ चुका है तो दीपक जी आज इस सर्चा को हम यहीं रोकते हैं बहुत बहुत शुक्रिया और शुक्रिया